हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सभी। उम्मीद करता हूं आप सभी बहुत ही अच्छे होंगे। तो आज की इस वीडियो में हम पढ़ने वाले हैं कि क्रियाशील धातुओं को पहचानने का एक आसान ट्रिक देखेंगे। और इस वीडियो में अगर आप बने रहें तो आपको बहुत ही आसानी तरीके से आपको समझ में आ जाएगा और आप पहचानना सीख जाएंगे कि कौन क्रियाशील धातु है और कौन क्रियाशील धातु नहीं है। ठीक है, तो हमने यहाँ पे क्या लिखा है, हमने यहाँ पे लिखा है क्रियाशील धातुओं को पहचानने का आसान ट्रिक। तो सबसे पहले तो हमें ये पता होना चाहिए कि भैया क्रियाशील धातु किसे कहते हैं। तो याद रखेंगे दोस्तों, क्रियाशील धातु का मतलब ही होता है जो तत्व जो तत्व या जो धातु क्रियाशील होते हैं, जो धातु क्रियाशील होते हैं उनमें वो क्या करते हैं, वो बहुत ही तेज़ी से रिएक्शन करते हैं, मतलब उनमें अभिक्रियाएं बहुत तेज़ी से होती हैं। तो जो तत्व क्रियाशील होंगे, जो धातु क्रियाशील होंगे, उनका रिएक्शन बहुत ही तेज़ी से होगा। इतनी बात आपको पता होना चाहिए। अब आते हैं कि जो हमारे यहाँ यहाँ पे हमने बहुत सारे क्या लिए हैं, क्रियाशील ये धातु लिए हैं। ठीक है, तो याद करना हम बताएंगे कैसे याद होता है। सबसे पहली बात ये आती है कि जो हमारा आवर्त सारणी है, तो आवर्त सारणी में जो ऊपर वाले तत्व होते हैं, जो भैया ऊपर वाले जो तत्व होते हैं ना, समझिएगा, जो हमारे आवर्त सारणी में जो ऊपर वाले जो तत्व होते हैं, जो ऊपर वाले, वो भैया क्या होते हैं, वो अधिक क्रियाशील होते हैं। क्या होते हैं, अधिक क्रियाशील होते हैं। और जो तत्व नीचे होते हैं आवर्त सारणी के, वो भैया क्या होते हैं, जो नीचे होंगे वो भैया क्या होंगे, कम क्रियाशील धातु होते हैं। ठीक है, तो जो तत्व ऊपर होंगे वो अधिक क्रियाशील क्या होंगे, धातु होंगे, और जो तत्व नीचे होते हैं वो भैया कम क्रियाशील धातु होते हैं। तो इतनी बात आपको पता होना चाहिए, ये बेसिक बातें हैं। अब आते हैं कि भैया क्रियाशील जो धातु हैं इसे पहचानने का ट्रिक क्या है, इसको हम याद कैसे करें। तो याद रखेंगे दोस्तों, यहाँ पे हमने लिए हुए हैं क्रियाशील धातु, तो इनका ट्रिक अब हम देख लेते हैं कि इनका ट्रिक क्या है। तो यहाँ पे मैं बता दे रहा हूँ आपको ट्रिक, तो ध्यान से देखिएगा। इनका ट्रिक यही होता है कि कनक मांगे क्या, कनक मांगे कनका, ठीक है, कनका, कनक नहीं भैया, कनका मांगे आलू जैसे फल। ठीक है, समझिएगा यहाँ पे कनका मांगे आलू जैसे फल है तो पर सिंगल, ठीक है। क्या बोला गया है भैया, कनका मांगे आलू जैसे फल है तो पर सिंगल, मतलब कोई कनका एक व्यक्ति है या कोई लड़का है, ये क्या मांग रहा है, आलू जैसा ही एक फल मांग रहा है, आलू जैसा एक फल मांग रहा है, परंतु वो, वो एक रीजन है, एक कारण है, क्या है, एक कंडीशन है कि भैया है तो वो सिंगल ही, वो क्या है, एक ही है, वो सिंगल है। तो यही कहा जा रहा है कि कनका मांगे आलू जैसे फल है तो पर सिंगल। क्या कहा गया है, कनका मांगे आलू जैसे फल है तो पर सिंगल। तो यही आपका ट्रिक है। अब भैया इस ट्रिक से हमें याद कैसे होगा, तो सबसे पहले तो आपको इस ट्रिक को याद करना होगा, कनका मांगे आलू जैसे फल है तो पर सिंगल। तो ये आपको याद हो गया होगा आशा करते हैं। तो अब आते हैं हम इसके ट्रिक पे। तो ये देखिए यहाँ पे सबसे पहले है क, यहाँ पे जो क आता है इस क से याद रखेंगे के आ जाएगा। अब के भैया क्या होता है, के पोटेशियम कहते हैं इसे हम, क्या रासायनिक नाम क्या है, पोटेशियम। और इसे क से प्रदर्शित करते हैं तो क से याद रखेंगे के से क होता है ना, तो के से याद रखेंगे क हो जाएगा। अब के क्या है, पोटेशियम है। अब भैया आता है न, तो नो से याद रखेंगे जो सोडियम होता है जिसे हम एन ए से प्रदर्शित करते हैं, तो एन से न होता है ना, तो इस तरह याद रखेंगे कि न से भैया क्या हो जाएगा, सोडियम हो जाएगा। अब आते हैं भैया का, तो याद रखें ये, ये जो का है इससे आपको याद रखना है जो कापर होता है, सी you copper होता है ना, तो सॉरी कैल्शियम आपको याद रखना है, कापर नहीं कैल्शियम, ठीक है। तो यहाँ पे जो भैया कैल्शियम है ये क्या है भैया, क्रियाशील धातु है। तो का से आपको कैल्शियम याद रखना है, न से एन ए सोडियम याद रखना है, और क से भैया के, ठीक है, मतलब पोटेशियम याद रखना है। तो आशा करते हैं इतना समझ में आ रहा होगा। अब भैया आता है यहाँ पे मांगे, ठीक है, तो मांगे से आपको मैग्नीशियम याद रखना है, एम जी, ठीक है, मांगे से भैया मैग्नीशियम, ठीक है। आलू, तो आलू से आपको एल्युमिनियम याद रखना है, क्या भैया, आलू से आपको एल्युमिनियम याद रखना है। अब आता है जैसे, तो जैसे से आपको याद रखना है जिंक या जस्ता याद रखना है, जैसे जस्ता कह सकते हैं, जैसे का मतलब जस्ता, ठीक है, और जिसे हम जेड एन से प्रदर्शित करते हैं और इसे ही हम जिंक भी कहते हैं। अब आता है भैया फ, तो ये फ जो है ना, फ से आपको याद रखना है फेरस जो होता है, फेरस जिसे हम लोहा कहते हैं, तो याद रखेंगे इसे हम एफ ई से प्रदर्शित करते हैं। और ये फेरस जो है ये आपको याद रखना है फ से। तो यहाँ से हमने क्या कहा था, कनक मांगे, कनका मांगे आलू जैसे फल है तो पर सिंगल, ठीक है। तो ऐसे क से भैया के हो गया, नौ से सोडियम हो गया, का से भैया कैल्शियम हो गया, मांगे से मैग्नीशियम, आ से आलू जो है आलू से एल्युमिनियम, जै, जैसे से भैया जिंक या जस्ता कह सकते हैं। और ये जो फ है ना, फ से भैया फेरस हो गया, ठीक है। और जो ल है, ठीक है, ये जो ल है ये लेड होता है, जिसे हम पी बी से प्रदर्शित करते हैं। ल से याद रखेंगे लेड, लेड याद रखेंगे, जिसे हम सीसा के नाम से भी जानते हैं। लेड को हम सीसा भी कहते हैं, जिसे पी बी से प्रदर्शित करते हैं। ठीक है, तो अब आते हैं भैया यहाँ पे ह है। ठीक है, तो ये जो ह है ना, इसको आपको हाइड्रोजन याद रखना है। इस ह से भैया हाइड्रोजन याद रखना है। अब आता है तो, तो भैया तो से आपको याद रखना है, ये हाइड्रोजन हो गया, तो से आपको याद रखना है तांबा, तांबा याद रखना है। जो तो से क्या होता है तांबा, जिसे हम तांबा को कापर भी कहते हैं। तो तो से भैया तांबा याद रखना है, कापर, जिसे हम सी यू से प्रदर्शित करते हैं। अब आता है पर, तो पर से आपको याद रखना है जो पारा होता है ना, एच जी, जिसे हम पारा कहते हैं, तो पर से आपको याद रखना है पारा, जिसे हम एच जी से प्रदर्शित करते हैं। और ये जो सिंगल आता है, सिंगल शब्द, तो इस सिंगल से आपको याद रखना है, यहाँ पे सी आता है, तो इस सिंगल से आपको याद रखना है ये जो क्या है सिल्वर है, जिसे हम चांदी के नाम से भी जानते हैं। तो इस सिल्वर को आपको याद रखना है, ये सिल्वर क्या है भैया, सी से आपको सिल्वर याद रखना है, जिसे हम चांदी के नाम से जानते हैं। और ये जो गल है ना, सिंगल, तो गल जो है, गल से आपको याद रखना है कि जो गोल्ड होता है, गोल्ड, जिसे हम ए यू से प्रदर्शित करते हैं, क्या भैया ए यू से प्रदर्शित करते हैं गोल्ड। तो आपको गल से गोल्ड याद रखना है, जिसे हम क्या कहते हैं भैया, सोना के नाम से भी जानते हैं। तो ऐसे ही आपको याद रखना है, इसलिए बताया गया है कनक मांग, कनका मांगे आलू जैसे फल है तो पर वो है तो पर सिंगल, मतलब कनका मांगे आलू जैसे फल है तो पर सिंगल। तो ऐसे ही आपको याद रखना है, क से भैया पोटेशियम, ठीक है, क से के, और नौ से भैया एन ए, ठीक है, और का से भैया कैल्शियम, ठीक है, मांगे से मैग्नीशियम, आलू से भैया एल्युमिनियम याद रखना है, जैसे से जस्ता याद रखना है, फ से याद रखना है फेरस, और ल से याद रखना है लेड, जिसे पी बी से प्रदर्शित करते हैं, और ह से हाइड्रोजन, और तो से भैया क्या तांबा याद रखना है, जिसे हम कॉपर के नाम से भी जानते हैं, और प से भैया पर जो है इसे हमें पारा याद रखना है, और जो सी है सिल्वर याद रखना है, जिसे हम चांदी के नाम से भी जानते हैं, और गल से याद रखना है गोल्ड, या जिसे हम सोना के नाम से भी जानते हैं। तो आशा करते हैं दोस्तों आपको जो ये क्रियाशील धातु हैं इस ट्रिक से आपको याद हो गया होगा और कुछ आपसे मतलब इससे हेल्पफुल आपको लिए होगा। तो मैं यही कहूँगा दोस्तों, यदि आप हमारे चैनल पर नए हो तो सबसे पहले तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, और हो सके तो हमें कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा कि आपको वीडियो कैसा लगा, ठीक है। इससे ये होगा कि हमें पता चलेगा कि हाँ आपने चैनल को सब्सक्राइब किया है, आपको वीडियो पसंद आया है, ठीक है। अगर कोई भी कमी हो तो वो भी आप कमेंट सेक्शन में हमें बता सकते हैं। अदरवाइज यदि आप जिस क्लास के भी स्टूडेंट हैं और उसको सीरियसली चैप्टर वाइज सीक्वेंस में एक एक करके वीडियो को पढ़ना चाहते हैं तो केवल आपको उस टॉपिक का नाम लिख कर भेज देना है, उस जो क्लास में है उस टॉपिक का नाम इस नंबर पे आपको व्हाट्सएप कर देना है, ठीक है। ये eight eight seven four seven two six zero five eight है, ठीक है। तो इस नंबर पे आपको केवल व्हाट्सएप कर देना है, जिस क्लास का भी आपको पढ़ाई करना है। आपको क्लास टेंथ का यदि पढ़ाई करना है, क्लास टेंथ का, तो आप केवल लिखेंगे क्लास टेंथ फिजिक्स और केमिस्ट्री, ठीक है, केमिस्ट्री लिंक, तो आपको वीडियो के, मतलब पूरा प्लेलिस्ट के अनुसार आपको मिल जाएगा। उस लिंक पे क्लिक करके आप चैप्टर वाइज पढ़ सकते हैं। या कोई भी टॉपिक समझ में नहीं आता है, कोई भी टॉपिक, तो उस टॉपिक का केवल नाम लिखना है यूट्यूब पर और अंत में हमारे चैनल का नाम लिख देना है। जैसे आपको क्रियाशील धातु नहीं पहचान, नहीं समझ में आता है तो आप लिखिए क्रियाशील धातु brothersir, आपको वो वीडियो मिल जाएगा। यदि नहीं मिलता है तो आप इस नंबर पर उस टॉपिक का नाम लिखकर आप व्हाट्सएप कर सकते हैं, आपको वो वीडियो मिल जाएगा। तो चलिए दोस्तों, आज के लिए इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।